Hello students, good morning. Today we are going to do objective type questions for our chapter number 10. What is cooking? हमने इस चैप्टर में बहुत कुछ पढ़ा, जैसे कि कौन से कौन से यूटेंसिल्स घर में यूज़ होते हैं, वो किन किन चीज़ों के बने हुए होते हैं। Then हमने पढ़ा कि कौन सी चीज़ें कच्ची खाई जा सकती है, कौन सी पका के या कौन सी दोनों तरीके से खाई जा सकती है। और हमने ये भी जाना कि जैसे कि रोटी बनती है तो उसको बनने के कई स्टेप्स होते हैं। और फिर हमने जाना कुकिंग के मेथड्स, फिर हमने जाना कुकिंग के फ्यूल्स, और हम लोग कौन से कौन सी चीज़ों, कौन से कौन से स्टोव यूज़ करते हैं कुकिंग के लिए। Okay, now today we are going to do multiple choice questions and fill in the blanks. So let us start with multiple choice questions. A dash can be eaten raw. इसमें से क्या चीज़ है जो हम लोग कच्ची खा सकते हैं? A rice, B wheat, C tomato and D pulao. So इसमें से कौन सी चीज़ ऐसी जो हम लोग कच्ची खा सकते हैं? Yes, C tomato. Second one, cakes are baked in dash. Cake किसके अंदर बनाए जाते हैं? Options are A oven, an oven, B a frying pan, C tawa and D none of this. तो cake are baked in an oven, मतलब केक ओवन के अंदर बेक करके बनाए जाते हैं। तो कौन सा मेथड हुआ कुकिंग का? बेकिंग। बेकिंग मेथड से वो कुक ओवन के अंदर बनाए जाते हैं। Question number three, dash is a liquid cooking fuel. इसमें से कौन सा जो कुकिंग फ्यूल है वो लिक्विड फॉर्म में होता है? Okay, options are A kerosene, B coal, C wood and D none of this. Coal मतलब क्या होता है? कोयला, लकड़ी, कोयला, कैरोसिन, इनमें से कौन सी चीज़ है जो लिक्विड फॉर्म में है? Yes, answer is A kerosene. Kerosene is a liquid cooking fuel. Question number four, which of this cooking fuel is the most environment friendly? इनमें से जो कुकिंग फ्यूल है सबसे एनवायरनमेंट फ्रेंडली कौन सा है? A gas, B cow dung cakes, C electricity and D sunlight. अभी देखिए बच्चों, गैस, इलेक्ट्रिसिटी ये जो प्रोड्यूस होता है ना, उनमें प्रोडक्शन के वक्त भी कुछ ना कुछ हार्मफुल चीज़ें निकलती होती है जो हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाती है। और जैसे कि काउ डंग केक्स है, वो तो जब बर्न होते हैं तब भी हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस करते हैं। तो सबसे क्लीन और इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो फ्यूल है वो है सनलाइट। सनलाइट हम लोग डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं और वो क्लीनेस्ट फ्यूल है, उससे एनवायरनमेंट को कोई हार्म नहीं होता। So which is the cleanest fuel and the environment friendly fuel is sunlight.
and it can be used for cooking. Okay, question number 5, a chapati is made up of dash. It is kneaded into a dough. इन चपाती किससे बनाई जाती है, क्या चीज़ यूज़ करके बनाई जाती है और जिसको हम लोग गूंथ के सान के हम लोग लोई बना लेते हैं। क्या चीज़ होता है? गेहूँ, चावल, फ्लोर एंड ग्राम। तो गेहूँ तो वीट मतलब तो गेहूँ, बी राइस मतलब चावल, सी फ्लोर मतलब आटा एंड डी ग्राम, ग्राम मतलब चना। तो हम लोग गेहूँ की रोटी बनाते हैं, चावल की भी बनाते हैं, बट जो फ्लोर होता है वो यूज़ होता है, मतलब इन सब का आटा यूज़ किया जाता है रोटी बनाने के लिए और इसी को गूंथ के हम लोग डो तैयार करते हैं। Okay, so a chapati is made up of flour, it is kneaded into a dough. Now we will try to solve filling the blanks. Question number 1, first of all we will read the options. First option is cow dung cakes, मतलब गोबर के उपले। सेकंड सोक मतलब भिगा के रखना। Third salad, fourth frying and fifth sugar. First one, dash is eaten raw, it is not cooked. इनमें से कौन सी चीज़ कच्ची खाई जाती है और उसे पकाई नहीं जाती? तो salad, salad is written eaten, sorry, salad is eaten raw, it is not cooked. Question number 2, the first step of making delicious snack with moong seeds is to dash the seeds overnight in water. मतलब हम लोग मूंग सीड से, मतलब मूंग के दानों से जो डिलीशियस स्नैक, जो डिलीशियस नाश्ता तैयार करते हैं, वो का उसका फर्स्ट स्टेप क्या है? उन सीड्स को पूरा रात पानी में भिगो के रखना। तो भिगोने के लिए कौन सा वर्ड है? सोक। सोक मतलब होता है भिगोना। तो the first step of making delicious snack with moong seeds is to soak the seeds overnight in water. Third one, puris can be made by dash them in a pan. Puris कैसे बनाई जाती है? उनको क्या कर किया जाता है पैन कर? यस, उनको पैन में फ्राई किया जाता है। तो puris can be made by frying them in a pan. Fourth one, wood and dash are used as cooking fuel in clay stove. Clay stove क्या हुआ? मिट्टी का चूल्हा, जो हमने गांव में देखा था ना, हमने कल फोटोज भी देखे थे उसके। तो जो गांव में मिट्टी का चूल्हा यूज़ होता है उसमें कौन सा कौन सा फ्यूल यूज़ होता है? एक तो वुड है और दूसरा है काऊ डंग केक्स, मतलब गोबर को सुखा के जो उसके गोल गोल उपले बनाए जाते हैं वो यूज़ किया जाता है as a cooking cooking fuel in clay stove.
Fifth one, melon water can be made by mixing dash and lemon juice in water. तो नींबू पानी है वो कैसे बनाया जाता है? डैश को नींबू जूस और नींबू जूस में पानी डाल के बनाया जाता है। तो उसमें क्या ऐड किया जाता है? शुगर। यस। तो कैसे बनाया जाता है? पानी, नींबू, नींबू, शुगर और नींबू के जूस को पानी में मिक्स करके लेमन वाटर बनाया जाता है। Okay students, I hope you must have understood MCQs and filling the blanks. Thank you and have a nice day.